नमश्कार दोस्तों गेट सक्टेट 247 के एको नियो वीडियो में आप सभी कास वागत है तो फाइनली आपकी वीडियो की ग्राम सिवा क्यानिके ग्राम विकास अधिकारी की जो प्री एक्जाम हो था प्रारंबिक एक्जाम हो था उसकी अंसर की यहां पर फाइनली जारी कर लिए है बोर्ड के द्वारा तो यही चीज़े मैं आपको पहले भी बताई थी कि इसके जो अंसर किया है और इसका जो रिजल्ट है उसका जो कंप्लीट जो प्रोसेस है वो जनवरी और फरवरी में कंप्लीट कर लिया जाएगा तो यही चीज़ां भी आपके सामने हो रही किसमें हमारी जो नंबर है हमने जो पहले काउंट किये थे उससे बहुत जादा कम हो रहे है किसी के जादा हो रहे है किसी कम कम हो रहे है लेकि कम हो रहे है जरूर उनके रीजन क्या है मैं आपको यहां पर पूरा डिटेल हो बताने वाला हूँ रिजल्ट कब तक आ जाएग चाहूंगा टेस्ट बुक आपके लेकर आया है yearly टेस्ट बुक पास जिसमें आपको साड़े चार सो से भी जादा एक्जाम्स के लिए 34,000 प्लस मॉक टेस्ट मिलेंगे जिससे आप घर बैटे SSC, Railway, Banking, UPSC, Insurance, Defense, Police, Teaching वो स्टेट गोवर्मेंट के सभी एक्जाम्स की त्यारी अच्छे से कर सकते हैं अभी आपके लिए यहाँ पर हैप्पी आर्स सेल चल रहा है और इस पास में 49 रुपे की एक्स्ट्रा चूट पाने के लिए आप मेरा कोड GS10 यूज कर सकते हैं तो देर के इस बात की अभी खरीदिये टेश्ट बूक पास को जिसका लिए की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो दोस्तो वन वाई वन करके आपके यहाँ पर एक डाउट ले लेता हूँ और सारी चीज़ें आपको डीटेल में समझाता हूँ की आती है उसमें तीन चार-अफा बंश साथ कोशन ऐसे होते हैं जो बोड़ की तरफ से गलत हो जाते हैं मतलब उनकी तरफ से यहाँ पर मैं आप बता देता हूं, आपती लगाने की जो date है, वो 2 से लेकर 4 तारिक तक है, ना, 2 फरवरी से लेकर 4 फरवरी तक है, इसके बीच में आप objection लगा सकते हो, basically देखिए, objection लगाने का भी एक तरीका होता है, online objection लगता है, आपती जो आपसे मांगी जाती है उसका एक proof आपको देना पड़ता है कि यह जो question है वो board ना तो गलत बता दिया है लेकिन अब आप जो सही कह रहे हो किस आधार पर सही बता रहे हो तो उसका एक proof आपको यहाँ पर online कुछ ना कुछ एक देना पड़ता है ठीक है न वो भी शुलक के साथ है देखिए यह चीज अलग है है न यहाँ पर पैसे भी लिए जाते हैं और board के द्वारा अंसर अगर गलत है और आप उसे सही भी करना चाते हो तो भी आपको पैसे देने पड़ेंगे यह थोड़ी चीज है न सही नहीं आपत्य अगर थीक है मांग लिए आपत्य कोई बात नहीं लेकिन इसमें शुलक नहीं होना चाहिए लकिन यहाँ पर शुलक दे रखा है बोर्ड की तरफ से उनके जो आंसर है वो गलत बता जाता है दूसी चीज जब आप पहले जो आंसर मैच करते हो यह तो इसकी पहली आंसर किया है यह बोर्ड की तरफ से ऑफिशल पहली आंसर किया है इससे पहले जो आपने मैच की थी वो आपने कोचिंग सेंटर या कहीं से कि कोचिंग सेंटर या जहां से भी आपने पूछा है वो अपना एक जवाब जो है वो अलग मानते हैं तो उसके आधार पे आपकी तीन चार नमबर का डिफरेंस देखने को मिल जाता है तो वो चीज तो अलग है अगर यहां पे जैसे अंसर की में देखने को मिला है कि कोशिण रोंग है उन पर आप आपती लगा दीजिए कोई दिकट की बात नहीं है जादा आपके डिफरेंस नहीं आएगा अब देखें दोस्तों जो कोशिंस गलत है जैसे कि जो आपका एंसर की में कोशिंस जो गलत है चार या पांच जो अतने भी है अब उनका क्या होगा आप जै आरेगा board, देखेगा कि हाँ यार, यह तो मेरी गलती था, अगर board ये माण लेता है, कि इस question में मेरी गलती थी, यानि कि board की गलती थी, अगर होता है, तो उस question को वहाँ से delete कर दिया जाता है, अब delete करने पीछे 95 पिचाण में कोशिन बचे अब 95 में से आपकी मार्किंग की जाती है बचे वे जिते भी आपने जवाव अगरे दिये वैसा होता है ठीक है अगर मान लो जिते भी कोशिन्स बोर्ड ये मानता है कि ये कोशिन हमारी तरफ से गलत हुए उनको तो वो डिलीट कर देगा जो बचे वे कोशिन्स है जैसे कि आपने आपत्य लगाई भी है और फिर भी अगर बोर्ड कहेगा कि नहीं ये तो हमारा ही सही है तो जो ऑफिशल दोबारा से जो अंसर किया एक है और उससे के साथ कट ओफ अगर आ जाती है उसमें वो बता देगा कि हमने जो अंसर माना है बोनस नहीं मिलता है बेसिकली कोशिन्स डिलीट कर दिया जाता है अगर कोई कोशिन्स गलत होता है तो तो यह चीज है तो नंबर कम होने का जो क्राइटेरिया है वो आप यहाँ पर समझ गया होंगे नंबर के हिसाब से कम हो रहे हैं आपके 3-4 जो नंबर का डिफरेंस आ है गषण कि बात नहीं है अगर शीन नहीं भी उनटी जाएगा उन67 करने करने से क्या होता है कि कोशन जबने का जाता है बेसिकली यहाँ पे कंट आपики की तैisf I अगर बात की तो कमेंट बॉक्स बात दीजएगा और मैंने पहले भी cutoff पे आपका वीडियो बना दिया था, फिर से आपको बता देता हूं, देखिए बहुत जदा हाई cutoff नहीं जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि पेपर का लेवल भी देखा जाता है, पेपर का लेवल बहुत जदा हाई था, वीडियो का पहले भी आपने जो प्रि पूछा था कि आपके कितना स्कोर बन रहा है किसके बीच में लगबग आपका एक स्कोर रह रहा है वह आपको समझा देता हूं और उसके बाद एक कट ओफ फे थोड़ी सी फिर से यहां पे चर्चा कर देता है ताकि आपको हर एक चीज डिटेल में समझ में आ जाए वो भी अच्छे से पोल के नुसार देखिए 40 से 45 नंबर लगबग 27 परतिश्यत लोगों के आ रहे है यानि कि 27 परतिश्यत काफी होता है यह न लगबग को हो तो एक चोटा ही विध्यारती के यहां पे 40 से 45 नंबर यहां पे बन रहे है 45 से 50 के बीच में भी 19 परतिश्यत विध्यारती है 19 परसंट स्चुडेंट है 50 से 55 के बीच में 21 परसंट यहां पे स्चुडेंट्स मिल रहे है 55-60 के बीच में, जिनका स्कोर बन रहा है उनका अगर percentage की बात करें, 14 । 14 परतिशत है और 60-प्लस की बात करें 60-प्लस, उनमें भी काफी अच्छे विधरती है लग वग 19 परतिशत, 19% विधरती हैं अगर मैं मोटे तोर पर बात करूँ कि 40 से लेकर 55 के बीच में कितने students आपको यहाँ पर मिल रहे हैं लगवग 67% students आपको 55 से नीची देखने को मिल रहे हैं उनके आसपास cut off कभी नहीं रहती उनके बीच में रहती है तो बीच का एक अंदाज़ जो मैं आपको पहले भी बताया था कि 50 से 55 के बीच में जिनका भी स्कोर बन रहा है उनको means की तियारी बिलकुल करनी चीए मैं तो अभी भी कह रहा हूँ रिजल्ट आजाएगा उसके बाद आप त्यारी करोगे तो टाइम बहुत कम मिलेगा क्योंकि इसी एक्जाम डेट वगएर आपको यहां पे सब देखने को मिल चुकी है रिजल्ट बेसिकली फरवरी में 101 परसेंट आपका रिजल्ट फरवरी में देखने को मिल जाएगा ब पर्चास से उपर अगर आपका स्कोर बना है ना फिफ्टी प्लस अब वो पच्पन भी हो सकता है साथ भी हो सकता है तो आपको एक मेंस के तहरी करनी चीए फिस से वही चीज जो रहा हूँगा आपके तहरी बिलकुल भी खराव नहीं होगी इस साल बहुत सारी वेकेंसी ज जारी हो चुकिए है तेरा मार्च को उसमें भी आपका रास्तान जी के वगएर आई रहा है हिंदे इंगलेश आई रहा है तो वहां पर आपको तहरी हो जाएगी तो तहरी बिलकुल भी में छोड़ी का आगे आपके RSMSSB की LDC की वेकेंसी आने वाली है बहुत अच्छे इनमें बहुत सब्सक्राइब करेंसे देखने को में नहीं मिलता ज्यादा ज्यादा आपको दो तीन नंबर का डिफरेंस देखने को मिलेगा यह भी मैं हाईस तोर के बता रहा हूं हाईस्ट बता रहा हूं और हो सकता है कि इनकी जो कटओफ अगर है जो EWS और OBC इनकी करता हूं तो भी अगर 45 प्लस भी अगर आपका है 46, 47, 48 जो भी है तो भी आपको मेंस की त्यारी करनी चाहिए एक बार के लिए ठीक है उसके बाद है कि MBC वगर आ जाता है CST आ जाता है जिनके मैं 40 के आसपास लेके चलता हूं 42, 45 के बीच में 40 प्लस आप मान सकते हो तो य यह बेसिकली है देखिए वुमेंस की बात यहां पर कर लूँगा पहले एक सर्विसमें वीडो फिजिकल हैंडिकेप्ट डिवोस्ड यह जो तीन-चार कैटिगरी जो अलग से आती है इनकी कट आफ सबसे कम जाती है तो इनकी कितनी जाने की उमीद है इनकी 35 से लेकर 40 के ब पाला है दो से तीन नमबर का डिफरेंस आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा अपनी केटिगरी यह साब से जो मैं आपको कटाओ बताईए उसमें दो से तीन नमबर का डिफरेंस कर लेना कम कर लेना उतना आपका स्कॉर है देखिए 50 प्लस जिसका भी है चाहे किसी भी करनी चाहिए जरूर नहीं के प्रचास के आसपा जाए 55-60 जिनका भी स्कॉर है वो तो बहुत जादा अच्छा है काफी स्टूडेंस के मेरे बाद मैसेज कॉल आते हैं कि सर हमारा तो पच्पन नमबर है अठावन नमबर है साथ नमबर है इतना स्कॉर है क्या हमें मेंस की करनी चाहिए आपको 101 परसंट करनी चाहिए मैं तो एक नीचला नीचे का टार्गेट लेकर चला हूं कि 50 प्लस वालों को भी करनी चाहिए क्यूंकि इसमें कट आफ हाई जाने की जो चांसे जो बहुत कम है बहुत जादा कम है तो अभी से तेहरी में जूट चाहिए कट आपको बता दिया और इसकी जो आपती और आपको बता दिया है आप अब्जेक्शन लगा सकते हो ताकि आपका जो कोशन वह आगे इन फूचर सही हो जाए या फिर उसे डिलीट कर दिया जाए आपको उस चीज का नुकसान उठाना ना पड़े तो यह सारी चीजे हैं अचा कट ओफ कितनी जाएगी यह बेसिक तो मैंने आपको बता दिया यह चीजन डिपेंड किस पर कटी है मैंने आपको पहले भी काता कि नंबर ओफ स्टूडेंट्स कितने लिये जाएंगे इस पर आपकी कट ओफ डिपेंड करेगी है ना 12 से 15 गुना का कहा गया था अगर अगर 12 गुना लेते हैं एक क्राइटेरिया मान के चलता है कि 12 गुना, 13 गुना, 14 गुना और 15 गुना इस चार क्राइटेरिया मैंने आपके सामने ले लिए है अगर देखिए इन चारों में से अगर कट ओफ की बात करू ना तो 15 गुना अगर स्टूडेंट लेते हैं तो 13 गुना स्टूडेंट लेते हैं तो उससे भी थोड़ी से हाई जाईगी और 12 गुना स्टूडेंट लेते हैं तो उससे भी थोड़ी हाई जाएगी निकिए कहने का मतलब क्या है कि जितने कम स्टूडेंट लिए जाएंगे न इतने कट ओफ आई जाएगी और जितने ज्या अब आपके सामने आजाएंगे जैसे नोटिस आएगा आपके साथ यहां पर शेयर कर दूंगा और कोई डाउट रहे था तो कमेंट बॉक्स हों पूछ ले ना यह वाला वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंट आशे जरूर करें चैनल पर पहली बा